ईंटों से बनी इमारतें, भाग एक, Bricks in architecture, part one. आज हम जानेंगे ईंटों का प्रयोग कब से हो रहा है और ईंटों से बनी प्रसिद्ध इमारत कौन-कौन सी हैं और इनमें ईंटों से क्या-क्या बनाया गया है।
इतने ध्यान से क्या देख रही हो?
हम्म, ईंटों से बनी स्कूल की इन दीवारों को देख रही हूँ।
हाँ, पता है, इंजीनियर सर ने ही तो बताया था कि लगभग सभी कंस्ट्रक्शन वर्क यानी निर्माण कार्य में ईंटों का प्रयोग होता है।
मैं भी यही सोच रही हूँ कि अगर सभी कंस्ट्रक्शन वर्क में ईंटों का प्रयोग होता है तो फिर पहले के लोग भी क्या इसका इस्तेमाल करते थे? ईंटें कब से बननी शुरू हुई और ईंटों से क्या-क्या बनाया गया? क्या सभी ईंटें इसी आकार की होती थी और ईंटों से क्या-क्या बनाया जा सकता है?
तो फिर समय क्यों बर्बाद कर रही हो? चलो चलकर इंजीनियर सर से पूछ लेते हैं। मुझे भी ये सब जानना है।
चलो।
नेहा और वंदना, बताइए आज क्या जानना है?
सर, मुझे जानना है कि ईंटों का प्रयोग कब से हो रहा है और ईंटों से बनी प्रसिद्ध इमारत कौन-कौन सी हैं और वो कहां-कहां पर हैं?
आपने तो बहुत ही मजेदार सवाल पूछा है। चलिए पार्क में बैठकर बात करते हैं। आप लोग तैयार हो ईंटों के बारे में और ज्यादा जानने के लिए?
जी सर।
जी सर।
जो लोग पुरानी चीजों का अध्ययन करते हैं उनके अनुसार ईंटों का सबसे पहला प्रयोग आज से लगभग 9000 साल पहले किया गया था।
यदि इतने पुराने समय से ईंटों का प्रयोग किया जा रहा है तब तो बहुत कुछ ईंटों से बना होगा।
सर, फिर बताइए ना कि ईंटों से क्या-क्या बनाया जा चुका है?
ईंटों का प्रयोग सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में किया जाता है। क्या तुम्हें पता है, कुछ ईंटों को सिर्फ धूप में सुखाकर बनाया गया, ना कि आग में पकाकर। इनको सूखी ईंटें कहा जाता है, चाहे जैसी भी ईंटें हों और जिस भी देश की हों। हाँ, पर उनमें एक समानता जरूर होती है, ईंटों का आकार। वह हर जगह धनाब यानी क्यूबॉइड ही रहा। ये देखिए, ये एक बहुत पुराना गाँव है और इसमें आप सूखी ईंटों का प्रयोग देख सकते हैं।
इतने पुराने समय से ईंटों का प्रयोग हो रहा है तब तो ईंटों से बहुत कुछ बनाया गया होगा।
जब ईंटें ही निर्माण कार्य का एकमात्र तरीका था, तब पूरे के पूरे नगर ही ईंटों से बनाए जाते थे।
ईंटों से सड़क बनाई गई है। पुराने समय के मंदिर, स्तूप, चर्च इत्यादि में भी आप ईंटों का प्रयोग देख सकते हैं। ईंटों से ही टावर भी बनाए गए हैं। और जर्मनी में दुनिया का ईंटों का बना सबसे ऊँचा टावर है। जर्मनी में ही एक सभागृह है जो ईंटों का बना है और बहुत सुंदर दिखता है। पोलैंड में एक किला है जो ईंटों से बना हुआ सबसे बड़ा किला है और बहुत सुंदर दिखता है।
सर, क्या आप इन सभी जगह जा चुके हैं?
हाँ, और मैंने इन सभी जगह की तस्वीरें भी इकट्ठी की हैं।
सर, फिर वो तस्वीरें हमको दिखाइए ना।
वो अभी तो मेरे पास नहीं है, मैं आपके लिए कल लेकर आऊँगा।
सर, फिर हम कल लंच के समय तस्वीरें देखने आएँगे।
आज हमने कुछ जगह के नाम सुने जहाँ पर ईंटों को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया गया है। कल तस्वीरों के ज़रिए इनसे जुड़ी और बातें जानेंगे।